आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि जीमेल आइडी में अपना फोन नमबर एड कैसे करें यानि कि अपने जीमेल आइडी में अपना नमबर कैसे जोड़ें ये बहुत जरूरी हो जाता है ताक कि बाद में आप उसका पासवर्ड फॉर्गोट कर सको या आप उसे वापस निकाल सको इसके लिए आपको चाहिए प्ले स्टोर प्ले स्टोर को ओपन करिया अपने फोन में आपके फोन में जीमेल आइडी लॉगिन होगी यहाँ पर आपको गोल आइकन मिलेगा इस पर टच करें यहाँ पर आपको मिलेगा गूगल अकाउंट यहाँ आपको मिलेगा मैनेज यूर गूगल अकाउंट तो दोनों में से कुछ भी मिलता है टच करिए इसके उपर यहाँ पे आपको मिलेगा personal info इस पे touch करें नीची की तरफ आए यहाँ पे आपको मिलेगा आपका gmail id यहाँ पे आपको मिलेगा phone यहाँ पे आपको number add होगा अगर नहीं है तो add कर लीजिए वन्हाँ दूसरा भी add कर सकते हैं तो phone पे हम touch करते हैं यहाँ पर आपके पास ऐसा पेज आ जाएगा आपको मिलेगा add now इस पर touch करना है टस करने के वाद थोड़ा सवेड़ करना है आपको अपना password डालना है यहां password डाल दीजिए मैं अपना password डाल देता हूं हैं आपको यहां मिलेगा get code इस पर touch करें थोड़ा सा wait करें आपने जो number दिया है उस पर आएगा एक OTP तो यहां पर आपको OTP का wait कर ले ना है तो मेरे जो दूसरा phone है उस पर OTP आएगा मैं यहां पर OTP डाल देता हूं मेरे OTP आ चुका है पचपन 71 16 में डाल देता हूं पचपन 71 16 verify पर आपको touch करना है थोड़ा सा wait करना है आपका नंबर यहां पर add हो गया है आप देख सकते हैं आपको back करना है back करने के बाद यहां पर password डालने को कह सकता है फिर से back करिए और यहां पर page को refresh करिए और यहां पर आप देख पाएंगे आपका number यहां पर add हो जाएगा add हुआ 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 अगर नहीं मिलता है आपको यहां पर उपर आना है आपको मिलेगा है आपको sign in इस पर touch करें थोड़ा सा wait करें यहां पर कहेगा verify that see you next पर touch करें password डाल दीजिए अपना मेरा password डाल देता हूँ अपना next वाले option पर touch करें थोड़ा सा wait करें और मैं आपको बता दूँ कि number add होने के बाद थोड़ा सा यह time लेगा हमारा number आ चुका है हो सकता है आपको अभी भी ना दिखाई दे तो आपको थोड़ा सा wait करना है थोड़ी देर बाद number यहां पर दिखा देगा वीडियो पसंदा है लाइक करें चैनल को subscribe करें कोई सवाल है comment करें